Hello friends, welcome to my channel. I am Komal. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सोया चंक्स की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स फिर स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक बर्तन। फ्रेंड्स, जो वेजिटेरियन होते हैं उन्हें अपनी डाइट में सोया चंक्स को ऐड करना चाहिए क्योंकि इनमें हाई प्रोटीन होता है। जिसमें मैं ऐड करूँगी गरम पानी। यहाँ मैंने दो बड़े गिलास गरम पानी को ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन बाउल सोया चंक्स। हम गरम पानी में इसलिए डालते हैं सोया चंक्स को ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब फ्रेंड्स इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ टी स्पून नमक और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारे सोया चंक्स हैं इनके अंदर नमक चला जाए, क्योंकि ये टेस्ट में टेस्ट लेस होते हैं, इनमें कोई टेस्ट नहीं होता, कोई मसाला नहीं होता, इस कारण नमक डाल डालते हैं ताकि इनके अंदर नमक चला जाए। अब हम लेंगे एक कढ़ाई जिसमें मैंने ऐड की है टू स्पून ऑयल। यहाँ मैंने सरसों का ऑयल यूज़ किया है। अब मैंने इसमें ऐड किया है वन स्पून जीरा। जीरे के पकने के बाद, ब्राउन होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे one spoon ginger garlic and green chilli paste. इन्हें मैंने दरदरा पीस लिया है। अब इन्हें अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि जो हमारा लहसुन है, जो हमारी अदरक है, वो अच्छी तरह से पक जाए। इनके पकने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार बड़े टमाटर की प्यूरी। मैंने यहाँ पर चार बड़े टमाटर लिए हैं जिनकी मैंने प्यूरी बना ली है और अच्छी तरह से इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। और गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इन्हें अच्छी तरह से हम पकने देंगे। चार से पाँच मिनट में आसानी से पक जाते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाला। मैंने ऐड किया है वन फोर्थ स्पून हल्दी, वन फोर्थ स्पून मिर्च, वन फोर्थ स्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ स्पून नमक। अपने टेस्ट के अनुसार आप नमक ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मसाले और टमाटर को हम पकने देंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला पक चुका है, हमारे टमाटर पक चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। हम यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर ऐड करूँगी दो गिलास पानी, क्योंकि जो हमारे सोया चंक्स हैं वो जब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी ग्रेवी में तो वो पानी थोड़ा सोक कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सोया चंक्स फूल चुके हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट हो चुके हैं ये। इनको हमने सात से दस मिनट तक पानी में भिगो के रखना है। अब इन्हें हम अच्छी तरह से हाथों की मदद से अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। इनके अंदर जो पानी है वो सारा निकाल देंगे और इन्हें हम निकाल लेंगे। हमें इस, इन्हें अच्छी तरह से, अच्छी तरह से इन्हें दबाकर इनका सारा पानी निकाल लेना है ताकि जब हम ग्रेवी में डालें तो इनके अंदर ग्रेवी का पानी चला जाए। देखिए फ्रेंड्स, कितने सॉफ्ट हो चुके हैं ये। अब हम लेंगे वन बाउल मटर। यहाँ मैंने कच्ची हरी मटर ली है। हमारी ग्रेवी भी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे मटर। अच्छी तरह से मिक्स करके इसे पकने के लिए हम छोड़ देंगे। लिड से हम इसे कवर कर देंगे और पाँच से सात मिनट तक इसे पकने देंगे जब तक हमारे मटर नहीं पक जाते। देखिए फ्रेंड्स, हम चेक कर लेते हैं हमारे मटर पक गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, मटर ऊपर आ चुके हैं, यानी हमारे मटर पक चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी में जो हमारा ऑयल था वो छोड़ दिया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देती हूँ। हाँ, देखिए हमारे मटर बिल्कुल पक चुके हैं। आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। अब हम इसमें हम ऐड करेंगे हमारे सोया चंक्स। फ्रेंड्स, ये सब्जी जो हम बना रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। अब हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट तक इसे पकने देंगे। गैस की फ्लेम यहाँ मैंने मीडियम रखी है। देखिए फ्रेंड्स, जो सोया चंक्स हैं उनमें हमारी जो ग्रेवी का पानी है वो अंदर जा चुका है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं क्वार्टर स्पून गरम मसाला, वन स्पून कसूरी मेथी।
अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी सोया चंक्स सब्जी तैयार है। फ्रेंड्स, मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर आप ये ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। ओके फ्रेंड्स, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।